हेलो दोस्तों, मैं सुनील कुमार अपने चैनल एस के स्मार्ट टिप्स में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग जानेंगे, ये देख पा रहे हैं स्पाइस पुराना मोबाइल है, ये फालतू पड़ा हुआ था क्योंकि इसकी बैटरी नहीं मिल रही है और बैटरी ख़राब हो गई है। और ये देख पा रहे हैं एक नोकिया मोबाइल का बैटरी लिया हूँ, ये छोटा पड़ रहा है इसमें। ये बैटरी हमारा अच्छा है और मोबाइल भी अच्छा है, बट इसमें ये नहीं हट रहा है। देख पा रहे हैं ये गैप, और इसका कनेक्टिंग पॉइंट भी अलग जगह पे है। अगर कनेक्टिंग कनेक्टिंग पॉइंट सेम जगह पे होती तो शायद इसे कागज़ या किसी भी चीज़ की सहायता से इसे फिट किया जा सकता है। ठीक है, तो हम लोग इसको सोल्डिंग के ज़रिए कनेक्ट करेंगे। पहले बैटरी के पॉइंट्स को घस लेते हैं ताकि इस पर अच्छे से सोल्डिंग हो सके। ये देखिए बैटरी का प्लस माइनस पिन को हमने घस दिया। अब मोबाइल का भी पिन को घस दिया क्योंकि सोल्डिंग करना इस पे पड़ेगा हमें। इसके लिए हम लोग तीन तार लेंगे, दो तार ब्लैक लेंगे, एक तार रेड लेंगे ताकि हमें प्लस की पहचान हो सके। ठीक है, अब इसको हम लोग सोल्डिंग करेंगे बैटरी को। पहले बैटरी में कनेक्शन के लिए सोल्डिंग करेंगे। इसमें कुछ पेस्ट लगा लेते हैं। ठीक है, सभी सभी वायर में हम लोग पेस्ट लगा लेंगे। पेस्ट लगाना बहुत ज़रूरी है दोस्तों सोल्डिंग करने के लिए, नहीं तो सोल्डिंग करना बहुत मुश्किल होता है। ठीक है, अब हम लोग बैटरी के पॉइंट्स पे, बैटरी में तीन पॉइंट्स होते हैं, आप देख रहे हैं प्लस माइनस और बीच में सिग्नल पॉइंट होता है, जिससे हम लोग को ये बैटरी चार्ज होने का सिंबल मिलता है। ठीक है, पहले प्लस वायर को हम लोग सोल्डिंग करेंगे। ये इसको बारीकी से सोल्डिंग करना है और जल्दी सोल्डिंग करना है, ज़्यादा हीट नहीं करना है बैटरी को, नहीं तो बैटरी का जो ये पॉइंट है कनेक्टिंग पॉइंट, ये ख़राब हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया। अब ब्लैक वाला वायर हम लोग सोल्डिंग करेंगे। ये ब्लैक वाला वायर भी हम लोग हमने सोल्डिंग कर दिया। और ये माइनस वायर, इसके राइट साइड में प्लस है, बीच में सिग्नल है और फर्स्ट में माइनस है। आप दो तार को भी सोल्डिंग कर सकते हो सिर्फ प्लस माइनस पे, बट जब हम चार्ज करेंगे तो उसका सिग्नल हमें नहीं मिलेगा कि ये चार्ज हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। ठीक है, अब ये हो गया। अब इसको हम लोग मोबाइल के साथ कनेक्ट करेंगे। मोबाइल का भी साइड पिन प्लस है। मोबाइल पे भी जब हम लोग चार्ज करेंगे तो झटके से चार्ज करेंगे, जल्दी चार्ज करेंगे, जल्दी कनेक्ट करेंगे। मोबाइल को जब हम लोग मोबाइल के साथ इसको जब कनेक्ट करेंगे, सोल्डिंग करेंगे, तो हमें जल्दी जल्दी करना है ताकि बोर्ड हमारा हीट ना हो, क्योंकि अगर बोर्ड हीट हो गया तो उसका कनेक्टिंग पॉइंट हिल सकता है।
ठीक है, ये आप देख पा रहे हैं, मैं आपको बाद में दिखा दूंगा। ये मैंने सोल्डिंग किया है, ये देख लीजिए, ये तीनों वायर हमने सोल्ड कर दिया। ठीक है, राइट साइड में रेड है, प्लस है, बीच में सिग्नल है और राइट साइड में माइनस है। हो गया सोल्डिंग, ये देख पा रहे हैं, ये आसानी सोल्डिंग हो गया। पतला वायर ले सकते हैं आप, मोटा तार इसके लिए नहीं लेना है हमें, पतला ही तार लेना है। ठीक है, अब इसको ऑन करके देखते हैं ये ऑन हो रहा है क्या नहीं। ये ऑन हो गया, पासवर्ड लॉक है, इसको पहले हम लोग खोलेंगे। ये देख पा रहे हैं ऑन हो गया। बैटरी पहले से भी थोड़ा बहुत चार्ज है। ये फालतू पड़ा हुआ मोबाइल था और आज देखिए ये ऑन हो गया। ऐसे ही यदि आपके पास भी फालतू पड़ा हुआ मोबाइल है तो इसको आप लोग ऑन कर लीजिए। आज के डेट में तो सभी लोग स्मार्टफोन यूज कर रहे हैं, बट आपके घर पे जो गरीब हैं, काम करने वाली बाई है, उन लोगों को आप दे सकते हैं, उनको खुशी मिलेगी इस मोबाइल को पाके। ये इस तरह हम लोग इसको फिट कर देंगे। ठीक है, ये फिट हो गया। इसके ऊपर से हम लोग टेप वगैरह साट देंगे ताकि बैटरी हिले ना। उसके बाद कवर लगा देंगे। ये ऑन हो गया है। अगर इसकी बैटरी हम ख़रीदने जाएं तो हमें भी मार्केट में मिलेगा भी नहीं। ये हमने टेप लगा दिया। ठीक है, आप भी इसमें एक टेप लगा दीजिएगा ताकि बैटरी हिले ना। बैटरी हिलने से वायर टूटने की संभावना रहती है। टेप अभी तत्काल में उखाड़ रहा हूँ, देख लीजिए, ये 3.7 का बैटरी है और ये हमारा मोबाइल उसी बैटरी से अब ऑन हो गया है। ये नोकिया, ये नोकिया का बैटरी है और स्पाइस का हैंडसेट है, काफ़ी पुराना है बट अभी भी ये सर्विस में है, यानी सिग्नल वगैरह दे रहा है, सिम लगाने पे टावर दे रहा है। आप देख पा रहे हैं ये भी फ्लाइट मोड में है। ये देखिए तो दोस्तों, कितनी आसानी से मात्र छोटे-छोटे तीन तार जोड़ने से ही हमारा मोबाइल ऑन हो गया, बिल्कुल आसानी से। ठीक है, अब इसको एक बार हम लोग चार्ज करके देखते हैं चार्ज हो रहा है क्या नहीं, क्योंकि चार्ज अगर नहीं होगा तो सब बेकार है। ये देखिए चार्ज कनेक्ट हो गया, लिख रहा है चार्ज कनेक्टेड, और ये आप देख पा रहे हैं चार्जर रिमूव। एक बार फिर कनेक्ट करते हैं, ये चार्जर कनेक्टेड, ये देखिए चार्ज हो रहा है, चार्ज होने का सिग्नल आप देख पा रहे होंगे। लाइट की वजह से थोड़ी कम दिखाई पड़ रही है। ये चार्जर रिमूव देख पा रहे हैं, चार्जर इन करते ही चार्जिंग शुरू हो गया और चार्जर का सिग्नल भी आ रहा है। ठीक है दोस्तों, अब भी इस तरह अगर आपके घर पे भी कोई फालतू मोबाइल पड़ा हुआ है तो आप उसका उपयोग इस तरह करें, क्योंकि सभी मोबाइल का बैटरी और चार्जर सेम वोल्ट का होता है। अगर फिट ना हो रहा तो आप इस तरह सोल्डिंग करके उसको यूज में ला सकते हैं। और फालतू पड़े मोबाइल को कोई भी आप, अगर आपके पास स्मार्टफोन जो थ्री जी है वो भी आप किसी को दे सकते हैं, किसी गरीब बच्चे को दे सकते हैं पढ़ाई के लिए। ठीक है दोस्तों, इसी तरह हमारे वीडियो देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। धन्यवाद।